आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है। बात करेंगे टाटा मोटर। आज डीप रेड में है पूरा पावर सेक्टर। यहां पर एफआईआई ने कर दी है बिकवाली शुरू। बहुत बुरी खबर है। टेक्निकल्स क्या बता रहे हैं सपोर्ट के लिए, आइए विश्लेषण करते हैं। सबसे पहले अगर हम बात कर रहे हैं Tata Power की, एक बहुत बढ़िया स्टॉक है लॉन्ग टर्म की दृष्टि से। लॉन्ग टर्म वालों को तो कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए स्टॉक में जिन्होंने लोअर लेवल पर खरीदा है, बट अगर शॉर्ट टर्म के ट्रेडर्स यहां पर फंस गए हैं अपर लेवल में तो प्लीज एग्जिट इट, ये अभी और नीचे जाएगा। क्यों गिरा हुआ है पहले इस बात को समझते हैं। देखिए एफआईआई अब यहां पर सेल मोड में आ गए हैं। जब एफआईआई बेचना शुरू करते हैं तो ये नहीं देखते गधा कौन है घोड़ा कौन है, सारे शेयर बिकते हैं उस टाइम पर। यूएसडी टू आईएनआर छिहत्तर रुपए के ऊपर पहुंच गया है, highest since its life time. तो छिहत्तर रुपए पचास पैसे के आसपास आज ट्रेड कर रहा है। छोटे और इंफॉर्मेटिव वीडियो बनाते हैं, चाहे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर हम बात करें Tata Power की यहां पर, तो आज का जो बिग सेलिंग है वो एफआईआई के वॉल्यूम की वजह से है। अब टेक्निकल व्यू से देखते हैं क्या होंगे आज के यहां पर बाई के तरीके। दो बार इसने अटेम्प्ट किया है, पहले 211 पर फेल हुआ अटेम्प्ट, फिर 210 पर फेल हुआ है। अब देखिए लग रहा है 207 पर भी, 208 पर भी ये फेल होगा। 3.8% गिरा हुआ है, 4.19 करोड़ शेयर हैंड एक्सचेंज हो चुके हैं Tata Power के यहां पर। दोस्तों हमने अपने पेड मेंबर्स को ऑलरेडी अपने पोर्टफोलियो का इंश्योरेंस करा दिया था और साथ-साथ में निफ्टी को शॉर्ट किया हुआ है पिछले 15 दिनों से। आप चाहें तो हमारी पेड मेंबरशिप ले सकते हैं और आपको डेडिकेटेड वीडियो भी मिलते हैं हफ्ते में एक दिन बेचने या खरीदने के तरीके के लिए स्टॉक स्पेसिफिक। आज का Tata Power का डिलीवरी वॉल्यूम देखा जाए तो यहां पर 26% की डिलीवरी है, जो कि उनका औसतन एवरेज इतना ही रहता है। देखिए एक नदी की तरह से देखिएगा इसको, नदी का रुझान अब नीचे को हो चुका है। अब इतना आसान नहीं होगा इसका रुझान ऊपर लेके जाना, ये बात समझने की कोशिश कीजिएगा। I hope you will understand. Bandwidth इसकी अभी 13 है और बढ़ेगा, इसका मतलब यहां पर नदी और मोटी होगी और नीचे को रुझान और तेजी से जाएगा इसका। एलिगेटर इंडिकेटर के तीनों सिग्नल सेल सिग्नल दे रहे हैं। मैकडी ने पिछले 20 दिनों से जब से एफआईआई ने सेलिंग शुरू की है इसको सेल सिग्नल मेंटेन किया हुआ है। सुपर ट्रेंड अब झुकाव इसका भी नीचे आ गया है, तो यहां पर आरएसआई का लेवल 36 है, इस बात का ध्यान रखिए। ये ओवरसोल्ड जोन में 20 के आसपास पहुंच सकता है, तो अभी और गिरावट है यहां पर, 2-3 दिन और अभी गिरावट लग सकती है अगर एफआईआई सेल मोड में रहे तो। ये गोल्डन क्रॉसओवर नहीं बल्कि पॉइजनस क्रॉसओवर हुआ था और वो उसने मेंटेन करके रखा हुआ है यहाँ पर, इसको अभी खरीदने की जरूरत नहीं है। जब वो सपोर्ट लेवल जो हमने बताए हैं, सबसे पहला सपोर्ट लेवल जो इसका रहेगा अब रहेगा 177 का, और अगर किसी वजह से सपोर्ट लेवल टूटता है तो दूसरा लेवल बनेगा 140 का। इन लेवल को अपने चार्ट पर मार्क करके इससे पहले इसको एवरेज करने की जरूरत नहीं है, दोनों पे थोड़ी-थोड़ी क्वांटिटी एवरेज कर सकते हैं। अगर हम बात करें ओमिक्रॉन ने बहुत बड़ा धमाल मचाया हुआ है यहाँ पर, शेयर की डिमांड्स कम होती जा रही हैं, एफआईआई यहाँ से पैसा निकाल रहे हैं यूएस में जाने के लिए। तो ये एक चैलेंजिंग पोजीशन है जिसके चलते हुए आपको थोड़ा सावधान रहने की बात है और जो सही लेवल है उन्हीं पर आप इनको खरीदिएगा। चैनल का फाइव बाय फाइव रूल ध्यान रखिए। प्लीज कंसल्ट फाइनेंशियल एडवाइजर। जय हिंद, जय भारत, बाय।